Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे आइवेरमेक्टिन टैबलेट्स के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके BASIC USE के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर ये मेडिसिन यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके WORKING के बारे में, उसका DOSE क्या रहता है और SIDE-EFFECTS, contraindication and warning, ये सभी की डिटेल स्टडी करेंगे हम ये लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप पर। अब आप disease and medicine related course भी PharmaRocks के ऐप पर एक्सेस कर पाओगे। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप 9016312020 नंबर पर व्हाट्सएप करके क्वेरी जो है वो आपकी सॉल्व कर सकते हैं और एक्सेस कर सकते हैं ये सभी कोर्सेज को PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझिए आइवेरमेक्टिन टैबलेट के बारे में। तो आइवेरमेक्टिन जो मेडिकेशन है वो कहा जाता है anti parasitic medication के जो अलग-अलग पैरासाइट्स होते हैं उनके कारण होने वाले इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। और उसकी हम मेडिसिन क्लास देखें फार्माकोलॉजी के अंदर तो एंटी हेलमेंटिक क्लास की मेडिकेशन कहा जाता है कि जिसको हम एंथेलमेंटिक्स भी कहते हैं कि जो अलग-अलग हेलमिन्थ्स होते हैं उनके कारण होने वाले इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशंस यूज की जाती है। कि जो पैरासाइट्स कहे हम या फिर हेलमिन्थ्स कहे कि जो ह्यूमंस के अंदर तो इन्फेक्शन करते ही है, बट साथों साथ उनके इन्फेक्शन एनिमल्स के अंदर भी होते हैं। तो ये सभी को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। और साथ ही हम देखें तो ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है कि यहाँ पे आर एक्स लिखा हुआ है और आइवरमेक्टिन के टैबलेट ये 12 मिलीग्राम के DOSE के अंदर यहाँ पे ये टैबलेट आप देख रहे हैं कि जिसके अंदर ये मेडिकेशन के दो DOSE आप देख सकते हैं कि ये वाला एक टैबलेट और ये सेकंड टैबलेट। तो ये मेडिकेशंस का मेन यूज़ होता है कि जो अलग-अलग ये इन्फेक्शंस होते हैं पैरासाइटिक उसको ट्रीट करता है कि जिससे आपकी जो लाइफ की जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव हो जाती है। Because जो पैरासाइटिक इन्फेक्शन एक बार क्योर हो जाए तो लाइफ की क्वालिटी ज़रूर से इम्प्रूव होती है। जैसे कि आप यहाँ पे आप देखो कि जो फर्स्ट डायग्राम जो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि infection of head lice, lice मतलब कि जो बालों के अंदर जो जुई वगैरह होते हैं तो उनके कारण आपको पता है कि जो इन्फेक्शंस होते हैं कि यहाँ पे आप ये जो हेयर के अंदर ये सब जुई देख रहे हैं कि जिसको हेड लाइस कहा जाता है, और हेड लाइस को आप देखो प्रॉपर जूम करके तो इस तरह से आपको ये हेड लाइस जो है वो देखने को मिलती है। तो ये हेड लाइस से काफ़ी प्रॉब्लम्स होते हैं और हेयर रिलेटेड हेयर फॉल भी कई बार होता है, फिर वहाँ पे स्किन भी डैमेज होती है, वहाँ पे इन्फेक्शन करता है स्काल्प के अंदर। तो ये जो प्रॉब्लम होते हैं उससे आपकी जो क्वालिटी है लाइफ की वो ख़राब होती है लाइस के जो इन्फेक्शंस के कारण, और स्पेशली ये हेड के अंदर होता है और वहाँ पे फिर कंटिन्यूसली आपको वहाँ पे ईचिंग होती रहती है कि जैसे हम कहते हैं कि खुजली होना वहाँ पे, फिर वहाँ पे रैशेस वगैरह भी कई बार डेवलप हो जाते हैं स्काल्प के अंदर। तो ये सब प्रॉब्लम होते हैं हेड लाइस के इन्फेक्शंस के कारण। तो इसको ठीक करने के लिए भी आइवरमेक्टिन के जो टैबलेट है वो यूज़ किए जाते हैं। फिर जो स्कैबिस का जो हम इन्फेक्शन कहते हैं कि आप नीचे वाला आप डायग्राम देखो तो ये वाला जो है वो स्कैबिस के कारण होने वाला स्किन ऊपर ऐसे इन्फेक्शन कि जिसको हम कहते हैं स्कैबिस। तो स्कैबिस के ट्रीटमेंट में फिर जो रिवर ब्लाइंडनेस के प्रॉब्लम होते हैं कि जिसको ऑन्कोसेरसियासिस कहा जाता है कि इसके इलाज में भी यूज़ किया जाता है, और स्ट्रॉन्गाइल Strongyloidiasis के लिए भी यूज़ किया जाता है। फिर Trichuriasis है, Ascariasis है एंड Lymphatic filariasis. मतलब कि ये सभी जो इन्फेक्शन है वो अलग अलग पैरासाइट्स के कारण होने वाले इन्फेक्शन कि ये जो पैरासाइट्स वगैरह है उनके कारण होने वाले ये इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए आइवरमेक्टिन के जो टैबलेट्स है ये वो यूज़ किए जाते हैं। कि ये एक आप देख रहे हैं कि ये वाला एक पैरासाइट है, जैसे ये है, तो ऐसे अलग अलग पैरासाइट्स जो है वो इन्फेक्शंस करते हैं। तो उसके हम DOSE की बात करें तो ये मेडिकेशन का जो आइडियल DOSE रहता है वो रहता है 150 से लेकर 200 माइक्रोग्राम पर किलोग्राम। कि अगर समझो कि एक पर्सन का वेट समझो कि एक किलोग्राम जितना है तो उसके लिए समझो कि आप 200 माइक्रोग्राम का जो DOSE फिक्स करते हैं तो वही पर्सन समझो कि 50 किलोग्राम का है तो उसके लिए कितना DOSE. तो इस तरह से आपको कैलकुलेट करना पड़ता है कि फिफ्टी इंटू टू हंड्रेड जितना DOSE होगा, समझो कि पर्सन का वेट 50 किलोग्राम है तो वो हो जाएगा अराउंड दस हज़ार माइक्रोग्राम जितना हो जाएगा। तो अगर उसको हम एमजी में कन्वर्ट करें तो 10 मिलीग्राम जितना DOSE जो है वो हो जाएगा वो पर्सन के लिए। तो इस तरह से ये जो DOSE है वो कैलकुलेट किया जाता है कि अगर आपने बॉडी वेट 50 किलोग्राम कंसीडर किया है तो 50 किलोग्राम के पर्सन के लिए हो जाएगा DOSE 10 मिलीग्राम जितना। तो वो पर्सन को जो है वो दिन में मैक्सिमम जो है आप 10 मिलीग्राम जितना जो DOSE है वो दे सकते हैं। तो इस तरह से सिंगल DOSE जो दिया जाता है पेशेंट को कि एक ही बार इसका सिंगल DOSE दिया जाता है और फिर आ, क्या इफ़ेक्ट हो रही है उसकी वो चेक किया जाता है, उसी के बाद ज़रूरत पड़ने पर ही सेकंड DOSE लिया जाता है। तो ट्रीटमेंट जो है वो यूजुअली स्टार्ट होती है लोअर DOSE से कि जो स्कैबिस के पेशेंट है या फिर किसी भी पैरासाइटिक इन्फेक्शन के लो DOSE से ट्रीटमेंट स्टार्ट की जाएगी कि जैसे समझो कि हमने यहाँ पे वेट DOSE कैलकुलेट किया दस मिलीग्राम, तो उस वक्त बारह मिलीग्राम का टैबलेट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बट आप जो है वो उस वक्त पेशेंट को ये सिक्स मिलीग्राम के जो टैबलेट के, यहाँ पे आप ये जो टैबलेट देख रहे हैं कि वो सिक्स मिलीग्राम का टैबलेट है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर लोअर DOSE से ट्रीटमेंट जो है वो स्टार्ट करनी चाहिए। फिर जो हमने अभी बात की थी कि जो रिवर ब्लाइंडनेस है या फिर Strongyloidiasis वगैरह है, तो उसके लिए भी ये सिक्स मिलीग्राम के जो टैबलेट जो है वो यूज़ किए जाते हैं कि जो पर्सन दिन में दो बार लेता है। तो यहाँ पे देखो इसके कंटेनर में ही ऑलरेडी दो टैबलेट दिए कि ये वाला सिक्स मिलीग्राम का टैबलेट जो है और ये दूसरा टैबलेट सिक्स मिलीग्राम का। इस तरह से तो इस तरह से प्रॉपरली ये जो मेडिकेशन है वो पर्सन जो है वो यूज़ करेगा कि सिक्स मिलीग्राम के टैबलेट है तो आप जो है वो दिन में दो बार लेते हैं कि जिससे आपको प्रॉपर ट्वेल्व मिलीग्राम जितना DOSE जो है वो मिल जाता है। और समझो कि आप ट्वेल्व मिलीग्राम के टैबलेट पेशेंट यूज़ कर रहे हैं तो इसीलिए आप देखो यहाँ पे कंटेनर के अंदर सिर्फ एक ही टैबलेट जो है दी गई है, मतलब कि इसके सिंगल DOSE खास कर ले लिए जाते हैं कि जिससे कोई साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह ना हो। और लोअर DOSE से जब आप ट्रीटमेंट उसकी स्टार्ट करते हैं तो ध्यान रखना ये होता है कि लोअर DOSE स्टार्ट होता है सिक्स मिलीग्राम के टैबलेट का और दिन में दो बार की, जिससे कोई SIDE-EFFECT ना हो। और ओवर DOSE तो कभी भी नहीं करना है कि जैसे अभी जो बात हुई सिक्स मिलीग्राम के, समझो कि बट पेशेंट का वेट उससे भी कम है कि दस मिलीग्राम जितना भी उसके लिए नहीं हो रहा है DOSE दिन दिन का, तो उस वक्त और तीसरा ऑप्शन आता है कि थ्री मिलीग्राम के भी टैबलेट्स जो है वो मार्केट में अवेलेबल होते हैं आइवरमेक्टिन के, तो थ्री मिलीग्राम के टैबलेट भी पेशेंट को जो है प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो ख़ास ध्यान आपको यहाँ पे रखना है कि 150 से लेकर 200 माइक्रोग्राम पर किलोग्राम सिंगल DOSE दिया जाता है। और साथ ही चेक करना होता है कि पेशेंट का वेट कितना है, कि अगर समझो कि आइडियली 50 किलोग्राम का पर्सन है तो आप 10 मिलीग्राम जितना उसको DOSE दे सकते हैं और वो भी डिवाइडेड में आप दे दो तो ये 6 मिलीग्राम के जो टैबलेट है वो पर्सन खासकर दिन में दो बार ले तो 10 या 12 मिलीग्राम जितना DOSE उसको आसानी से हम डिलीवर कर सकते हैं। बट डायरेक्टली 12 मिलीग्राम जितना DOSE देना जो है वो सही नहीं रहता। अगर वेट 60 या 70 किलो के आसपास है तो चल सकता है, बट समझो वेट काफ़ी कम है तो उस वक्त दस मिलीग्राम इस तरह से आपको डिवाइडेड में ही देना पड़ेगा कि सिक्स मिलीग्राम मॉर्निंग और सिक्स मिलीग्राम पर्सन लेता है नाइट में। तो इस तरह से डोज प्रॉपर कैलकुलेट होता है। अब मैकेनिज्म समझे तो ये मेडिकेशन क्या करती है, जो पैरासाइट्स होते हैं या फिर इंसेक्ट, तो उनके जो ऐसे पार्ट्स होते हैं जैसे कि उनके जो न्यूरॉन्स होती है, मसल्स होती है, वहाँ पे क्या होते हैं कि ये बाइंड हो जाती है ये मेडिकेशन और उनके वो न्यूरॉन्स के फंक्शन को बंद स्टॉप कर देती है, उनके मसल्स के फंक्शन को अच्छे से नहीं होने देती कि जिससे आगे जाके ये हेलमिन्थ्स क्या होते हैं अच्छे से अपना काम नहीं कर पाते। जैसे कि ये मेडिकेशन क्या करेगी कि ग्लूटामेट गेटेड जो क्लोराइड चैनल होती है कि जो आ, किसी भी इंटरवर्टिब्रे के नर्व एंड मसल्स के अंदर होते हैं, तो वहाँ पे ये मेडिकेशन बाइंड हो जाएगी कि जिससे उनके न्यूरॉन्स भी अच्छे से काम नहीं करेंगे और ना ही मसल सेल अच्छे से काम करेंगे। तो उनके न्यूरॉन्स अच्छे से काम नहीं करे, मसल्स काम ना करे, तो आगे जाके ये इनका पैरालाइज हो जाते हैं हेलमिन्थ्स और वो कम्प्लीटली किल हो जाते हैं कि चाहे वो पैरासाइट है, कोई हेलमिंथ है या फिर कोई इंसेक्ट है। तो इस तरह से ये अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं। एंड जब इनकी बॉडी में से इफ़ेक्ट कम हो जाती है, वो धीरे धीरे कम्प्लीटली किल हो जाते हैं, तो आपका जो इन्फेक्शन जो है वो कम्प्लीटली ट्रीट हो जाता है। तो इस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है। फिर से समझो तो स्पेशली ये मेडिकेशन की अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन रहती है आ, किसी भी पैरासाइट्स के नर्व एंड मसल्स के फंक्शनों पर कि ये दोनों फंक्शन को कम्प्लीटली ये मेडिकेशन बंद कर देती है। कैसे करेगी? तो ग्लूटामेट गेटेड क्लोराइड चैनल्स जो होती है उससे बाइंड होके ये अपनी एक्शन देती है कि जो ज़रूरी होता है नर्व्स एंड मसल्स के फंक सेल के फंक्शंस के लिए, और ये चैनल से बाइंड होके जब ये प्रोसेस करता है तो आगे जाके न्यूरॉन्स एंड मसल्स अच्छे से काम नहीं कर सकते, उनका पैरालाइज हो जाता है किसी भी हेलमिन्थ्स के अंदर, और उसके कारण वो हेलमिन्थ्स या फिर कोई भी पैरासाइट है वो किल हो जाता है। अब उसके SIDE-EFFECT समझे कि अभी जो से मैंने बात की थी कि सिंगल डोज ही लेना चाहिए और साथ का साथ में डोज कैलकुलेशन के बाद ही लेना चाहिए। तो अगर आप ओवरडोज कर लेते हैं तो क्या होगा, पहला स्किन के ऊपर रैशेस डेवलप होना स्टार्ट हो जाएंगे इस तरह से। सेकंड, नौसिया जैसा आपको फील होगा और उसके बाद आपको वॉमिटिंग हो जाएगी। फिर डायरिया हो जाते हैं कुछ लोगों को कि जो हम दस्त की बीमारी कहते हैं। स्टमक पेन मतलब कि पेट में दर्द होना चालू हो जाएगा। आपके फेस के ऊपर या फिर आपके हाथ या पैर में सूजन देखने को मिलेगी, जिसको फेशियल और लिम्ब स्वेलिंग कहा जाता है इंग्लिश के अंदर।
और डिजीनेस जैसा आप फील करोगे, मतलब कि आपको नींद आए या फिर ड्रॉसीनेस जो हम कहते हैं, डिजीनेस जैसा फील होना, सीजर्स आ सकते हैं आपको बॉडी के अंदर, आप कंफ्यूजन में जा सकते हैं, आपका ब्लड प्रेशर जो है वो अचानक से लो हो जाए, क्योंकि जिसको हम कह सकते हैं कि बीपी लो हो जाना, तो बीपी आपका कम हो सकता है, ब्लड प्रेशर, स्किन के ऊपर सीवियर रैशेस भी कई बार डेवलप हो जाते हैं, लीवर को इंजरी कर सकता है, वो वीकनेस कर सकता है, एंड कई बार विज़न चेंजेस भी होते हैं कि आपकी आंखों की जो रोशनी है उसमें थोड़ा फ़र्क पड़े। तो ये सब प्रॉब्लम होते हैं कि जब कोई पर्सन बिना DOSE कैलकुलेट किए हायर DOSE में ये मेडिकेशन यूज़ कर लेता है, और वो भी लंबे समय तक, क्योंकि इसका सिंगल DOSE ही इनफ रहता है कि आप एक ही टैबलेट खाते हैं बारह मिलीग्राम या फिर सिक्स मिलीग्राम के टैबलेट डिवाइडेड DOSE में लेते हैं, या फिर आपका वेट इस तरह से कि थ्री मिलीग्राम के टैबलेट आप लेते हैं लोअर DOSE वाले, तो भी जो ये प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाता है। तो हायर DOSE की कोई ज़रूरत नहीं होती, सिंगल DOSE इसका इनफ रहता है। अब बात करें कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की, तो स्पेशली जो चिल्ड्रंस होते हैं और प्रेगनेंसी के दौरान इसको यूज़ नहीं करनी चाहिए, तो डू नॉट यूज़, कि खासकर जब प्रेगनेंसी की कंडीशन है तो उस वक्त यूज़ ना करें, छोटे बच्चों के अंदर यूज़ ना करें, और साथों साथ जो न्यू बॉर्न्स बेबीज़ होते हैं ये सभी के अंदर ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करने की। जैसे कि दूसरे कंडीशन की हाइपर सेंसिटिविटी है आपको, कि आइवरमेक्टिन लेने से कोई हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है, अस्थमा जैसा हो जाता है, फिर अस्थमा के जो पेशेंट है ऑलरेडी उनको भी ये मेडिकेशन नहीं लेनी है। हेपेटिक डिसीज़ की जिनका लीवर ऑलरेडी ख़राब है तो और ज़्यादा ख़राब हो सकता है। प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं कि अगर आप प्रेगनेंसी में ये आइवरमेक्टिन यूज़ करते हैं, ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान यूज़ करते हैं या फिर चिल्ड्रंस के अंदर यूज़ करते हैं। साथों साथ न्यूबॉर्न्स के अंदर भी नहीं यूज़ करना। और अगर आपकी विज़न कम है कि लोअर विज़न वाले पेशेंट कभी भी यूज़ ना करें, बिकॉज आपकी विज़न ऑलरेडी लो है और ये मेडिकेशन आपकी विज़न और ज़्यादा ख़राब कर सकती है। तो आइवरमेक्टिन ऐसा मेडिकेशन है कि जब कोई ऐसे स्पेशल बीमारी है और ये सब कॉन्ट्रा इंडिकेशंस ना हो तो ही आप उसको जो है वो यूज़ करें। और साथ ही साथ उसका इम्पोर्टेंट है उसका DOSE, बिकॉज ये सिंगल DOSE होता है कि पेशेंट को एक ही बार प्रिस्क्राइब किया जाता है सिंगल DOSE उसकी ट्रीटमेंट के लिए, और ख़ासकर 150 से लेकर 200 माइक्रोग्राम पर किलोग्राम, ये खास ध्यान रखें कि आप समझे कि 200 लेते हैं कैलकुलेशन में तो उस तरह से प्रॉपर पर्सन के परफेक्ट बॉडी वेट के अकॉर्डिंग टू DOSE जो है उसके लिए फिक्स करें। तो ये था हमारा स्पेशल लेक्चर आइवरमेक्टिन के बारे में। तो डिसीज एंड मेडिसिन रिलेटेड ऐसे ही लेक्चर्स अटेंड करने के लिए ज़रूर से डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और एक्सेस करिए ये कोर्स अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। उसके पीडीएफ, पीपीटी सब आप एक्सेस कर पाओगे ऐप ऊपर। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS, एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.